दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में वार्म अप मैच कब, कहां और कितने बजे से खेला जाएगा और भारतीय टीम किस प्लेइंग इलेवन के साथ मैदान पर उतरेगी और इसके अलावा भारतीय टीम में कौन-कौन से बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप भी हो भारतीय टीम के फैन तो इस वीडियो को दिल से एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें और वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, भारतीय टीम टी-20 विश्व कप के लिए ऑस्ट्रेलिया पहुंच चुकी है और टी-20 वर्ल्ड कप 2022 की तैयारियों में जोर शोर से लगी हुई है, जहां पर भारत का पहला मुकाबला पाकिस्तान के साथ होने वाला है। लेकिन उससे पहले भारतीय टीम को अपनी तैयारियों को परखने के लिए दो वार्म अप मैच खेलने हैं और इस वार्म अप मैच का पहला मुकाबला भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेला जाना है। ऐसे में भारतीय टीम इस मैच में अपनी बेहतरीन प्लेइंग इलेवन के साथ मैदान पर उतरेगी और इस मैच को जीत करके अपना मनोबल बढ़ाना चाहेगी। दोस्तों, आपको बता दें कि वर्ल्ड कप 2022 से पहले भारतीय टीम को जबरदस्त झटका लगा और रविंद्र जडेजा और जसप्रीत बुमराह चोटिल होने की वजह से टी-20 विश्व कप से बाहर हो गए। इसके अलावा दीपक चहर भी चोटिल होने की वजह से वर्ल्ड कप से बाहर हो चुके हैं। हालांकि दीपक चहर स्टैंड बाई खिलाड़ी के रूप में टीम में शामिल हुए थे और इन खिलाड़ियों के चोटिल होने के बाद बीसीसीआई ने इनका रिप्लेसमेंट घोषित कर दिया और उनकी जगह पर मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज और शार्दुल ठाकुर ऑस्ट्रेलिया पहुंच चुके हैं। लेकिन दोस्तों, मोहम्मद शमी और मोहम्मद सिराज में से जसप्रीत बुमराह की जगह कौन सा खिलाड़ी लेगा ये अभी तक साफ नहीं हो पाया है। बात करें वार्म अप मैच की तो ये मुकाबला 17 अक्टूबर 2022 को खेला जाना है और इस मुकाबले की शुरुआत भारतीय समय अनुसार सुबह साढ़े नौ बजे से होने वाली है और टी-20 विश्व कप से पहले दोनों ही टीमें इस मैच में अपना बेहतरीन प्रदर्शन दिखाने वाली हैं और ये मैच ब्रिस्बेन के गाबा स्टेडियम में खेला जाना है। तो चलिए अब आपको बताते हैं इस मैच के लिए ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भारत की प्लेइंग इलेवन क्या होगी। तो नंबर एक और दो पर ओपनिंग की जिम्मेदारी कप्तान रोहित शर्मा और के एल राहुल के कंधों पर होगी। हालांकि रोहित शर्मा का बल्ला इन दिनों खामोश है, लेकिन रोहित शर्मा को जल्द ही अपनी फॉर्म में वापस आना होगा, जबकि के एल राहुल ने साउथ अफ्रीका के खिलाफ शानदार पारी खेल करके अपने फॉर्म में वापस आने का संकेत दे दिया था। वहीं पर नंबर तीन पर खेलने आएंगे रन मशीन किंग कोहली और, और किंग कोहली इन दिनों शानदार फॉर्म में चल रहे हैं, तो ऐसे में भारतीय फैन को कोहली के बल्ले से एक बड़ी पारी की उम्मीद होगी। और नंबर चार पर होंगे SURYAKUMAR YADAV. 360 डिग्री बल्लेबाज SURYAKUMAR YADAV दुनिया के बेस्ट बल्लेबाज बन चुके हैं और इन दिनों जबरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं। तो ऐसे में हम उम्मीद करते हैं कि पहले वार्म अप मैच में SURYAKUMAR YADAV का बल्ला आग उगलता हुआ नजर आएगा। और वहीं नंबर पांच पर खेलने आएंगे wicket keeper batsman Dinesh Karthik. Bharat की तरफ से टी-20 फॉर्मेट में दिनेश कार्तिक ने पिछले कुछ समय से शानदार प्रदर्शन दिखाया है और मिडिल ऑर्डर में दिनेश कार्तिक गजब का प्रदर्शन दिखाते हैं। और नंबर छह पर ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या खेलते हुए नजर आएंगे और हार्दिक पांड्या जरूरत के हिसाब से अपने बल्ले और गेंद से कमाल दिखाने के लिए जाने जाते हैं और हार्दिक पांड्या भारत के लिए एक मैच विनर खिलाड़ी साबित हो सकते हैं। और वहीं नंबर सात पर होंगे ऑलराउंडर अक्षर पटेल और अक्षर पटेल भी अपनी शानदार स्पिन गेंदबाजी के लिए जाने जाते हैं और गेंदबाजी के साथ साथ जरूरत पड़ने पर बल्लेबाजी भी कर सकते हैं। और नंबर आठ पर रविचंद्रन अश्विन खेलते हुए नजर आएंगे। पिछले कुछ समय से रविचंद्रन अश्विन फॉर्म में नजर नहीं आए हैं, इसलिए उन्हें पहले वार्म अप मैच में मौका दिया जा सकता है और इनसे अच्छा प्रदर्शन करने की उम्मीद होगी।
और नंबर नौ पर ARSHDEEP SINGH खेलते हुए नजर आएंगे। साउथ अफ्रीका के खिलाफ ARSHDEEP SINGH ने शानदार प्रदर्शन दिखाया था और अब वो अपने प्रदर्शन को आगे भी जारी रखना चाहेंगे। और नंबर दस पर होंगे तेज गेंदबाज BHUVNESHWAR KUMAR. पिछले कई मैचों से BHUVNESHWAR KUMAR का प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेले गए टी-20 सीरीज में दो मैचों में सिर्फ एक विकेट लेने में सफल हुए थे। ऐसे में BHUVNESHWAR KUMAR से अच्छे प्रदर्शन की उम्मीद होगी। और नंबर ग्यारह पर तेज गेंदबाज हर्षल पटेल खेलते हुए नजर आएंगे। चोटिल होने के बाद इन्होंने भी भारतीय टीम में वापसी की है। पिछले कई मैचों में इनका प्रदर्शन भी अच्छा नहीं रहा, ऐसे में इनसे अच्छे प्रदर्शन की उम्मीद होगी। तो दोस्तों कुछ इस तरह से भारतीय टीम की Playing 11 होने वाली है। तो ऐसे में आपको क्या लगता है कि क्या भारतीय टीम ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टी-20 मैच जीत पाएगी या नहीं? कमेंट में अपनी कीमती राय जरूर बताएं। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।